Hello friends, my name is Rakesh and autowiser channel में आप सभी का स्वागत है। तो भाई ओला स्कूटर की delivery काफ़ी फास्ट तरीके से हो रही है, मतलब कि जब से जनवरी start हुआ है तब से काफ़ी फास्ट हो गई है इस स्कूटर की delivery. डेली पाँच छः बंदे ट्विटर पर टैग करते रहते हैं ओला को और ओला के सीईओ भावेश को। वहीं ये सर्विस भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि जिन लोगों के स्कूटर में delivery के टाइम पर कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो ओला कंपनी नेक्स्ट डे ही उसको आकर वहीं पर उनके घर के पास में ही ठीक कर देती है। तो यहाँ पर ओला कंपनी की सर्विस से भी काफ़ी लोग खुश हैं। वहीं काफ़ी सारे लोग अभी इंतजार में हैं कि मेरी ओला कब आएगी।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ।
तो भाई सब्र करो, सबको मिल गई है, आपको भी मिल जाएगी। इसके अलावा कुछ दिनों पहले ओला के सीईओ भावेश ने अपने ट्विटर हैंडल पर कुछ पिक्चर को शेयर करते हुए कहा था कि फ्यूचर फैक्ट्री में 1000 स्कूटर एक दिन में बनाए जा रहे हैं और नेक्स्ट परचेज विंडो बहुत ही जल्दी ओपन होने वाली है। तो इस पिक्चर को जब थोड़ा सा ध्यान से देखा गया तो इसमें हमें कुछ ऑरेंज कलर के स्कूटर भी दिख रहे हैं, जो कि Ola S1 and Ola S1 Pro model में किसी का भी कलर नहीं है। वहीं ये स्कूटर काफ़ी टाइम पहले ओला कंपनी ने नीदरलैंड एम्बेसी को मॉडिफाई करके दिए थे, यानी कि ये कलर स्पेशली नीदरलैंड एम्बेसी के लिए बनाए गए थे। वहीं ओला के सीईओ भावेश ने अपने ट्विटर हैंडल पर यह भी बोला था कि ये पिक्चर सेम डे की है, बट ये स्कूटर तो काफ़ी पहले डिलीवर कर दिए गए थे। तो यहाँ पर यह भी हो सकता है कि पिक्चर पुरानी हो जो कि ओला के सीईओ ने शेयर की है, या फिर स्कूटर वापस आ गए हों, क्योंकि ओला के स्कूटर अभी भी पूरी तरीके से रेडी नहीं है। उनमें काफ़ी सारे फीचर मिसिंग है, जैसे कि Bluetooth connectivity, cruise control, proximity lock, voice control, hill hold and mode visit वगैरह। तो इस बारे में आपकी क्या राय है, आप कमेंट करके जरूर से बताना। नेक्स्ट दोस्तों, ओला के आईडीसी रेंज 181 किलोमीटर की है, जैसे कि आप सभी को पता है, बट इस स्कूटर की एक्चुअल रेंज आप लोगों को 135 किलोमीटर की मिल रही है, जिससे कि काफ़ी सारे लोग डिसअपॉइंट भी हैं। वहीं ट्विटर पर एक बंदे ने इस स्कूटर की आईडीसी रेंज को भी ब्रेक कर दिया है, यानी कि ये स्कूटर उसने 165 किलोमीटर चला दिया है, फिर भी उसमें 14% बैटरी बची हुई है, जिसमें कि वो स्कूटर और 22 किलोमीटर चल जाएगा। जिसके साथ में उस बंदे ने अपना वेट, लोड कैपेसिटी, टेम्परेचर भी बताया है और ये ड्राइव उसने बेंगलोर सिटी में की है। तो यहाँ पर इस तरीके की रेंज अचीव करना काफ़ी अच्छी बात है। काफ़ी बार ब्रेक लगाने पड़ते हैं तब जाकर इतनी रेंज अचीव हो पाती है। वहीं ओला के सीईओ भावेश ने भी इसके ऊपर एक ट्वीट किया था कि अगर रीजनरेटिव ब्रेकिंग का अच्छे से इस्तेमाल किया जाए तो ये स्कूटर 200 किलोमीटर की रेंज को भी अचीव कर सकता है। तो ये रेंज अचीव हो पाई है स्कूटर के रीजनरेटिव एनर्जी से, यानी कि जब आप स्कूटर में ब्रेक लगाते हैं या फिर स्कूटर ढलान पर होता है तो उसमें बैटरी फिर से चार्ज होने लग जाती है, जिससे कि हमें एक्स्ट्रा रेंज देखने को मिल जाती है। तो रीजनरेटिव एनर्जी सभी electric cars and two wheelers में हमें देखने को मिलती है। बाकी ये रेंज टेस्ट कितना फेयर है कितना नहीं, इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर से बताना। तो ये थी दोस्तों ओला स्कूटर की कुछ नई अपडेट। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.